बॉलिवड अभी नेता शुशान सिंग राजपूत की मौत के बाद वो रही कभी अंकिता लोखंटे से सफाई मांगे गई तो कभी उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल किया गया इस दोरान वह कई बार टूटी उन्होंने कई मौकी पर सफाई भी पेश फी लेकिन वह हमेशा ट्रोल्स के निशाने पर बनी रही हाला कि अभी नेत्री ने इस बात का खुलासा कभी नहीं किया कि इन पूरे मामले में उनके पती और शुशान्त के दोस्त विक्की जैन का क्या रियक्शन रहा एक साक्षाकतार के दोरान अभी नेत्री अंकिता लोखंडे ने कहा मैं और सुशान्त 2016 में अलग हो गए थे दो साल तक सिंगल रहने के बाद 2008 में मैंने विक्की को डेट करना शुरू किया लेकिन जब शुशान्त की मृत्यू हुई तो ट्रोल्स ने विक्की पर हमला करना शुरू कर दिया वह कहने लगे अंकिता शुशान्त के लिए सबसे अच्छी थी और उसे हमेशा शुशान्त के साथ रहना चाहिए था शोशल मीडिया ने विक्की को मुझे छोड़ने के लिए कहा क्योंकि मैं शुशान्त के लिए अच्छी थी एक आदमी के लिए उसे देखना आसान नहीं है अंकिता आगे कहती है इस दोरान हर रोज अलग-अलग कहानिया सामने आ रही थी और मैं भी हर समय शुशान्त के बारे में ही बात कर रही थी लेकिन विक्की ने कभी मुझे से कुछ नहीं कहा ना ही कभी कोई सफाई मांगी बनकि विक्की के साथ साथ उनका परिवार भी मेरे साथ था अभी नेत्री कहती है अगर कोई और लड़का होता तो वह कब का मुझे छोड़ कर चला गया होता लेकिन विक्की वहीं खड़ा था, वह मेरी कमजोरी नहीं, मेरी ताकत बन गया था हम दोनों सदमे में थे और ट्रोल से हमारी जिंदगी और कठिन कर दी थी जब शुशान की मृत्यू हुई और मैंने उसके बारे में बात करना शुरू किया तो मैं लगातार अस्मन जस्मन की स्थिती में थी, कि क्या मैं सही कर रही हूँ 6 महिने तक शुशान तो और मेरे अतीत की नई-नई कहानियों को सामने लाया जा रहा था अगर मैं विक्की के जगा पर होती तो मैं उसे अपनी अतीत के बारे में बात करते हुए नहीं देख पाती मैंने शुशान के लिए एक स्टेंड लिया था और मैं ऐसा कर सकी क्योंकि विक्की मेरे साथ था वीडियो को लाइक करें शेयर करें म्रदभाशी से जुनने की लिए चैनल को सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बलाइकन दवाना ना भूलें